गाजर का हलवा तो सभी बनाते हैं, सर्दियों का मौसम है, जस्ट मार्केट में गाजर आया है तो आज हम बनाएंगे विंटर स्पेसल गाजर का हलवा, ऐसे दो तरह के गाजर मिलते हैं लेकिन इस गाजर की बात ही अलग है, ये टेस्ट बहुत बढ़ी हार जो रेट वाली म बना रहे हैं, उसके साथ कुछ और करने वाले हैं, आप वीडियो में चैसे देख रहे हैं कि यह परपल कलर आ रहा है, तो आकर ये मैंने क्या एड किया है, इसके लिए आपको वीडियो में बने रहना पड़ेगा स्च चलिए फुल वीडियो देखते हैं, लेकिन अगर मैंने आधा बीट बड़े वाले बीट रूट से आधा बीट रूट ले लिया है और आधा केजी लिया है गाजर रेसियो लिया है आधा केजी में मैंने आधा बीट रूट ले लिया है जिससे कि इससे बढ़िया कलर और टेस्ट भी आ जाएगा और स्वात भी बन जाएगा त इस तरह से हम क्रस्ट कर लेते सबसे पहले हम चुकंदर को क्रस्ट कर लेंगे सिंगल अगर हम चुकंदर का बनाते हैं हलवा तो सभी नहीं उतना लाइक करेंगे क्योंकि सभी को ऐसा पसंद नहीं आता है लेकिन अगर मिक्स करके हम बनाएं तो बहुत ही टेस्टी भी लगेगा और स्वाद भी बढ़ा देता है अगर आपने ट्राइ नहीं किया है तो जरूर एक बार ट्राइ करना मेरे तरीके से इस तरह से मैंने दोनों चीजे क्रस्ट कर दिया है और कलर बहुत बढ़िया आया है इस तरह से गाजर का हलवा का भी कलर बढ़िया आएगा और स्वाद भी बहुत बढ़िया आएगा तो चलिए चलते हैं अब इसको हम पका लेंगे तो पकाने के लिए हमें एक कड़ाई लिया है अब इसमें सारे गाजर को जो मैंने क्रस्ट किया है और बीटूट को इसमें मिक्स कर देते हैं और डाल देंगे आधे किलो गाजर में मैंने एक लिटर दूद मलाई वाली फुल मलाई जो होती है उपर आ जाती है हम लोग वायल करते हैं तो इसमें मिक्स कर देंगे और इसे हम काड़ा होने तक पका लेते हैं जब तक कि एक दम अच्छी तरह से यह पक नहीं जाता है सूखने जाता है तो स दिरे दिरे यह कलर चेंज हो जा रहा है और इसनल कलर में आगया लेकिन टेस्ट भी अलग आएगा और जो लास्ट में इसका कलर आएगा बहुत ही पेत्री अभी हमें इसमें चीनी नहीं डाला है क्योंकि चीनी अभी आपनें मिक्स करेंगे दूद को फार देता है तो अच अच्छी तासे पक चुकी है अब इसमें हम डाल देते हैं एक कटोरी चीनी इसमें हम डाल देंगे घी एक चमच दो चमच बड़े चमच से क्योंकि इसमें घी बहुत बढ़िया लगता है अच्छे तासे भूनेंगे जब तक कि तली इससे सेपरेट नहीं होता है घी तब तक हम भूनते ही भूनते क्या होता है कि हमें पता चल जाता है कि हाँ ये अब भून गया है जब तली में इससे घी छोड़ने लगता है तब तक हम इससे भूनेंगे इलाइची पॉर्डर और ड्राइफुर्स मिक्स कर देते हैं कि फाइनली हमारा काजर कहलोत द्यार हो गया है जो कि बहुत ही पॉस्टिक भी है और जिस्ता से इसमें हमने एड किया है चुकंदर को बहुत ही बढ़ियां लगता है टेस्ट भी और कलर तो एक दम मस्त आया है तो आप भी एक पाजरूर ट्राइब करना और गरम गरम हम सर्व करते हैं विंटर सीजन का स्पेशल यह स्वीट्स है इसे हम मिस नहीं करेंगे तो चलिए गरम गरम सर्व करें